हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आज का मैच होने जा रहा है hacker के साथ, जो कि ट्रिक यूज़ करता है। इसका नाम है पंडित। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसने ट्रिक यूज़ करी है, वो आपको मैच में पता चलेगा। तो यहाँ पर गाइस अपोनेंट ने टॉस जीता है और बैटिंग करने का फैसला किया है। और ये रही गाइस हमारी प्लेइंग इलेवन। हमारी ओर से स्विप्सन करेंगे पहला ओवर। तो आप देख सकते हो, ध्यान से देखिए, ये पहली बॉल मैंने लेग स्पिन करी है, लीगल बॉल है। तो यहाँ पर वेटिंग फॉर अपोनेंट बता रहा है और पता नहीं ऑटोमेटिक यहाँ पर चार रन चले गए। चलिए ठीक है, ये ग्लीच होगा, बट यहाँ पर ये पाँच रन कैसे शो हो रहे हैं? इसे पहली बॉल पे पाँच रन मिले। अगेन देखिए, मैंने यहाँ पर फ्लिपर बॉल करी है इस दफ़ा और मैं लेग साइड से कर रहा हूँ। फिर से यहाँ पर बाउंड्री आई है दूसरी बॉल पे और फिर इसे पाँच रन मिले। तो भाई ये कोई एक प्रकार की ट्रिक है या तो फिर बग भी हो सकता है, पता नहीं, लेकिन है ज़रूर। तो इस दफ़ा मैंने तीसरी बॉल ऑफ साइड से करी, जो कि एकदम फेयर हुई है। यहाँ पर कोई इशू नहीं आया है, वो लेग साइड की बॉल पर ही इशू आ रहा था मेरे साथ। एक बार फिर लेग स्पिन करेंगे और ये देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने कट शॉट खेला है और यहाँ पर बाउंड्री मिलेगी। ये भी फेयर शॉट है, लेकिन जो लेग साइड से मैंने ऊपर की ओर करी थी वहाँ पर दिक्कत हो रही थी। एक बार फिर लेग स्पिन करी थी, अच्छा पिक किया है और छः रन मिलेंगे। ये इतना अच्छा प्लेयर है और यार ऐसी ट्रिक यूज़ कर रहा है, बेफालतू का अपना नाम ख़राब कर रहा है। तो नेक्स्ट ओवर राधा कृष्णन करेंगे। पहली बॉल कैरम करी थी, अच्छी तरीके से लपेटा है और चार रन हासिल किए। इस बार साइड चेंज करके कैरम बॉल करी है और इस दफ़ा कट शॉट खेला है और गैप में जाएगी, जिसके चलते चार रन और ऐड कर लीजिए इनके स्कोर कार्ड में। तो यार तैंतीस रन इनके हो चुके हैं। ये ओवर की लास्ट बॉल है, टॉप स्पिन करी है और लीजिए यहाँ पर डॉट करवा दिए। तो यार अच्छा स्कोर यहाँ पर चलता हुआ, लेकिन दस रन ये बेफिजूल के लेकर गए, तो वो तो ध्यान रखेंगे हम। नेक्स्ट ओवर ओब्राइन करेंगे। पहली बॉल शॉर्ट करी थी और अच्छा तगड़ा पुल शॉट खेला है और चार रन हासिल किए। एक बार फिर स्ट्रेट बॉल है, शॉर्ट बॉल है और यहाँ पर एज लगी है, एज लगी है भाई यहाँ पर और चार रन और मिलेंगे। तो यहाँ पर लक भी अपोनेंट का साथ दे रहा है। इस बार गुड लाइन बॉल है, स्विंग बॉल करिए, कटर बॉल है। ओह क्या ही रिवर्स स्वीप खेला है, गजब। यहाँ पर एक बाउंड्री और मिलती हुई। तो तीन ओवर समाप्त, फोर्टी सेवन रन हो चुके हैं, जो कि एक परफेक्ट स्कोर है भाई। अब आए बटलर, हमने यॉर्कर करी है, इस बार कट शॉट खेला है। क्या ये दो रन चुरा पाएंगे? क्या लगता है यहाँ पर रन आउट नहीं होगा। एक बार फिर यॉर्कर करी है, स्ट्रेट बॉल है एक बार फिर कट खेला था, लेकिन इस दफ़ा एज लगा है। और जैसे कि मैंने कहा था अपोनेंट का साथ दे रहा है भाई लक भी। तो यहाँ पर लक के चलते चार रन आए। ये ओवर की लास्ट बॉल है, ओवर पिचिंग बॉल थी। और इस बार स्ट्रोक शॉट खेला है, बढ़िया शॉट है। और यहाँ पर दो रन भी चुरा लिए। तो चार ओवर सत्तावन रन यहाँ पर अपोनेंट के हो चुके हैं। लास्ट ओवर डॉसन करेंगे। पहली बॉल कैरम करी है। इस दफ़ा गोल शॉट लगाया है, लेकिन पिक नहीं कर पाए, जिसके चलते दो रन चुराना चाहते हैं और मुझे लगता है ये रन आउट हो सकता है। और जी बिल्कुल यहाँ पर एस्टॉन टर्नर की विकेट मिली है, जिन्होंने एक शानदार इनिंग खेली है। इस बार दूसरा करेंगे, दो स्टेप पीछे हुए। और क्या ही कमाल का पिक किया इस बॉल को। ब्रेविस, यार गजब की बल्लेबाजी अपोनेंट द्वारा। इस बार कैरम करी है, ऑफ़ साइड में ये बॉल है। इसे लेग साइड की ओर खींचा ज़रूर है, लेकिन फील्डर वहाँ तैनात, एक ही रन मिलेगा। तो 65 रन 67 रन हो चुके भाई। ये इनिंग की लास्ट बॉल है। गुड लाइन करी थी, एडवांस खेलना चाहते थे शोएब मलिक, और पहली बॉल पे आउट होते हुए। तो यहाँ पर 67 रन अपोनेंट ने बनाए हैं 68 का हमें टारगेट दिया है। तो डेनली और चेस दोनों ही रेडिकल बल्लेबाज ओपनिंग करेंगे। पहली बॉल ज़ीरो पेस है और इसे कट शॉट खेला है और पहुंचा दिया है बाउंड्री के पार। शुरुआत मिल चुकी है हमें भी। नेक्स्ट बॉल, इस दफ़ा ऑफ साइड में कट लगाया था, लेकिन फील्डर सर्कल में ही कैच पकड़ेंगे और पहली विकेट यहाँ पर जाती हुई जे डेंडली, जो कि अच्छे फॉर्म में थे। मिथुन आए बल्लेबाजी के लिए। ओवर की फिफ्थ बॉल, एक बार फिर अपर कट खेला है और यहाँ पर फील्डर है, जिसके चलते दो ही रन मिलेंगे भाई। तो स्कोर इतना खास अभी हुआ नहीं है, पाँच बॉल मात्र आठ रन, ये बन चुका है मैच। एक बार फिर कैरम करी थी, एक बार फिर कट शॉट खेला है, लेकिन इस बार बाउंड्री मिलेगी। तो एक ओवर बारह रन। नेक्स्ट ओवर सिंह साहब आए लेके, लेग साइड से ये बॉल कर रहे हैं, शॉर्ट बॉल करी थी, कैरम बॉल थी, लेकिन अच्छा कट शॉट खेला है यहाँ पर चेस ने, जिसके चलते चार रन आए। इस बार गुडलैंड बॉल करी थी, गजब का एडवांस शॉट है ये, और बाउंड्री भी हासिल करी है। तो बैक टू बैक यहाँ पर बाउंड्री आती हुई। ओवर की फोर्थ बॉल, एक बार फिर शॉर्ट बॉल थी, लेट हुए, मिस टाइम किया है और इस बार चेस का विकेट लिया है। दोनों भी सलामी बल्लेबाज यहाँ पर आउट होते हुए। इयन बेल आए बल्लेबाजी के लिए।
इस बार ज़ीरो पेस बॉल है और यहाँ पर बैलेंस ने अपना कमाल दिखाया, पीछे की ओर लपेटा है बॉल को। तो 28 रन पावर प्ले में हमने निकाल लिए। हर्षल पटेल करेंगे अपना तीसरा ओवर। रिवर्स स्विंग बॉल थी, मिथुन ने लिया है बल्ले पे और पहुंचाया बाउंड्री के बाहर। क्या ही गजब का पिक किया है भाई, टाइमिंग हो रहा है मिथुन के बल्ले से। इस बार गुड लाइन करी थी, पीछे की ओर उड़ाना चाहते थे लेकिन दो ही रन मिलेंगे, हल्का सा मिस हुआ या। ओवर की फिफ्थ बॉल, एक बार फिर शॉर्ट बॉल है और इस बार कट लगाया, गजब का टाइमिंग जैसे कि कहा था, मिथुन फॉर्म में, लाजवाब फॉर्म में। तो यहाँ पर पार्ट टाइमर आ चुके हैं बॉलिंग के लिए ब्रेविस। सामने बैलेंस बैट्समैन थे, एडवांस खेलने का प्रयास और यहाँ पर स्टंपिंग होते हुई तो इयन बेल की विकेट जाती हुई। हॉस आए बल्लेबाजी के लिए, मैच थ्रिलर हो चुका है। गुडलैंड बॉल करी थी, पीछे की ओर उड़ाया है, लेकिन क्या लाजवाब फील्डिंग देखने यहाँ पर मिली है। तो दो ही रन मिलेंगे। तो अभी भी 24 रनों की ज़रूरत आठ बॉलों में। इस बार वाइड यॉर्कर करी है और घुमाया यहाँ पर रिवर्स स्वीप लगाया है और गैप में भी जाएगी, बाउंड्री के बाहर भी जाएगी। तो ये मैच बनता हुआ सात बॉल सत्रह रन। इस बार शॉर्ट बॉल करी थी, हुक शॉट खेला है लुक रॉन्ची, ये इन्होंने गेम चेंज कर दिया पूरा, ये सिक्स ने गेम चेंज करा है। अब एक ओवर में होना ग्यारह रन। जेसन होल्डर करेंगे अपना लास्ट ओवर। स्लोअर से करी थी शुरुआत, एडवांस शॉट खेला है जिसके चलते आप पर दो रन, नहीं नहीं तीन रन आसानी से मिलेंगे भाई। पाँच बॉलों में होना आठ run. Next ball good line करिए और अच्छा स्ट्रोक शॉट खेला है, क्या यहाँ पर दो रन मिल सकते हैं? और जी नहीं, आधे रास्ते से रन कैंसिल किया गया है, हमें लग रहा था रन आउट होगा। चार बॉल सात रनों की ज़रूरत। नेगेटिव बॉल करिए और स्विंग बॉल थी, एडवांस खेले, खूबसूरत एडवांस, मिले चार रन। तो सिक्सटी फाइव रन हो चुके हैं गाइस, तीन बॉल तीन रन। ऑफ साइड में ये बॉल करी थी जहाँ पर अच्छा स्ट्रोक शॉट लगाया है और दो रन भी चुरा लिए है। ये हो चुका है हमारा इक्वल टारगेट। और जैसे ही हमारा इक्वल टारगेट हुआ, यहाँ पर वेटिंग फॉर अपोनेंट आया और ऑटोमेटिक यहाँ पर गेम ख़त्म हो चुकी है। लेकिन लॉस अपोनेंट को ही हुआ है, पता नहीं यहाँ भी कौन सी ट्रिक लगाई थी, लेकिन लॉस अपोनेंट को ही उठाना पड़ा है माइनस हंड्रेड एक्सपी का। तो कैसा लगा आपको ये मैच कमेंट करके ज़रूर बताएं।